प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इस वर्ष पहली जनवरी से केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को तीन प्रतिशत महँगाई भत्ते की अतिरिक्त किस्त जारी करने को मंजूरी दे दी है। इससे महँगाई भत्ता बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो जाएगा। कैबिनेट के इस फैसले से केंद्र सरकार के सैंतालीस लाख अड़सठ हजार कर्मचारियों और अड़सठ लाख बासठ हजार पेंशन भोगियों को लाभ मिलेगा। वहीं केंद्रीय कर्मचारियों को जनवरी, फरवरी और मार्च का एरियर्स भी मिलेगा। नया महँगाई भत्ता एक जनवरी सन 2022 से लागू होगा। केंद्रीय कर्मचारियों को फिलहाल इकतीस प्रतिशत महँगाई भत्ता मिल रहा है। सरकार की ओर से कहा गया है कि महँगाई भत्ते को मूल वेतन और महँगाई राहत को मूल पेंशन के इकतीस फीसद की मौजूदा दर से तीन फीसद बढ़ाकर चौंतीस फीसद कर दिया गया है। ये मूल्य वृद्धि की भरपाई के लिए किया गया है। केंद्रीय कर्मचारियों को महँगाई भत्ते और केंद्रीय पेंशन भोगियों को महँगाई राहत के कारण सरकारी खजाने पर संयुक्त रूप से 9,544 करोड़ रुपए से अधिक का बोझ पड़ेगा।